Okay, today we will discuss about neoplasm. आज हम लोग नियोप्लाज्म के बारे में डिस्कस करेंगे। नियोप्लाज्म ये पैथोलॉजी सब्जेक्ट में आता है और पैथोलॉजी का मतलब हम लोग जानते हैं जो subject study with the disease. Patho means disease और लॉजी मीन्स स्टडी। तो pathology means the study of disease और उसका ही एक पार्ट है नियोप्लाज्म। नियोप्लाज्म का जो मीनिंग है वो है new growth. New growth means neoplasm. But in medical field generally हम लोग नियोप्लाज्म को tumour की नाम से जानते हैं। ओके, तो neoplasm means tumour. Tumour means extra growth. जो नॉर्मल ग्रोथ है वो नहीं, extra growth means abnormal growth, उसी को हम लोग tumour बोलेंगे। Tumour क्यों होता है,
लिखो लिखो नोट करो।
क्यों tumour होता है, इसके बारे में एकदम क्लियर कंसेप्शन अभी भी इंसान को नहीं मिला। तो जो भी क्यों tumour होता है, जो भी हम लोग को जानकारी मिलता है वो सभी रिसर्च के बल पर, रिसर्च के दम पर हम लोगों को सामने आता है। कंफर्मेशन कॉज और एटियोलॉजी अभी तक हम लोगों को नहीं पता। हम लोग जानते हैं कि हम लोग एक भ्रूण से आज इतना बड़ा मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म बने हैं due to cell division. Cell division के माध्यम से ही हम लोग एक छोटा सा कोष से आज इतना कोटि कोटि कोष में कन्वर्ट हुए हैं और एक इतना बड़ा ऑर्गेनिज्म के रूप में आप लोगों के सामने उपस्थित है। मतलब सेल डिवीजन के कारण ही हम लोगों का जो ग्रोथ होता है वो होता है। सेल के अंदर जो सेंट्रोजोम रहता है वही मेनली सेल डिवीजन को प्रमोट करता है। किसी भी जगह पर या तो हार्मोन के प्रभाव में और वो भी सेंट्रल नर्वस सिस्टम के नियंत्रण में जब सेल डिवीजन की जरूरत पड़ता है तो ये सेंट्रोजोम ये सेल को डिवाइड करता है, एक सेल से दो सेल बनाता है। ये मेनली तब होता है जब न्यू सेल की रिक्वायरमेंट होता है, पुराना सेल जो है उसका उम्र हो जाता है, उसका डेट होने का टाइम आ जाता है। और तीसरा है किसी कारण इंजरी के कारण एक टिश्यू डैमेज हो गया, रैपिडली सेल ग्रोथ करके उस जगह को रिपेयर करना है तो सेल ग्रोथ होता है। जब बच्चे छो-, हम लोग छोटे रहते हैं, जितना छोटे रहते हैं उतना रैपिड सेल ग्रोथ होता है। होते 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 एक उम्र में आके ग्रोथ से कर जाता है और थोड़ा और उम्र जब हो जाता है तो सेल ग्रोथ का रे, मतलब रेट है वो धीरे धीरे कम हो जाता है। <clears throat> कुछ सेल तो ऐसा है जो एक सर्टेन टाइम के बाद, जनरेशन होने के बाद उसका ग्रोथ नहीं होता, जैसे नर्व सेल।
लेकिन सेल जो ग्रोथ होता है, सेल जो डिवीजन होता है, सेल डिवीजन में हम लोगों का सेंट्रल नर्वस सिस्टम का कंट्रोल बहुत बहुत ज़रूरत होता है। सेंट्रल नर्वस सिस्टम के कंट्रोल में ही जितना भी सेल है, सेल डिवीजन होता है। लेकिन किसी भी कारणवशत, कोई भी कारण से, कारण क्या है, व्हाट इज द कॉज, किसी को नहीं पता, कन्फर्म कॉज किसी को नहीं पता। किसी भी कारण के वशत अगर सेल डिवीजन नॉर्मली नहीं होके एबनॉर्मल ग्रोथ होना शुरू हो जाता है तो उसी को हम लोग एक्स्ट्रा ग्रोथ यानी tumour यानी नियोप्लाज्म बोलेंगे। तो एक्स्ट्रा ग्रोथ शरीर में tumour को छोड़कर भी कुछ एक्स्ट्रा ग्रोथ होता है, जैसे जिसको हम लोग मासा यानी वाट बोलते हैं। वाट यहाँ यहाँ निकलता है मासा यानी wart. Wart is also a extra growth, but that is not tumour. Human papilloma virus शरीर का स्थिति जब ऐसा हो जाता है जिसमें वो वायरस नॉर्मली जनरल बॉडी में नहीं हो पाता, लेकिन बॉडी का स्थिति में अगर कुछ चेंजेस आ जाता है, उसका रहने के लिए वो बॉडी स्टेट परफेक्ट हो जाता है, तो उसमें वो ग्रोथ ग्रो करता है। दैट इज मासा यानी wart. So wart is not a tumour. Condylomata, condylomata नाम का एक भी एक्स्ट्रा ग्रोथ होता है, वो भी वाट की तरह ही बड़ा होता है, लेकिन वो भी tumour नहीं होता।
कंडाइलोमीटर क्या है इसका?
उसके बाद जो आता है सिस्ट, सिस्ट भी एक्स्ट्रा ग्रोथ होता है, लेकिन वो भी tumour नहीं है। सिस्ट में क्या होता है ना, कोई भी माइक्रोब्स, कोई भी पैथोजन या शरीर का कोई हिस्सा, कोई ब्लड जो शरीर में अगर रहेगा तो शरीर में क्षति कर सकता है, हार्म कर सकता है। तो बॉडी क्या करता है, उसके ऊपर एक लाइनिंग बना देता है और बनाने के बाद एक सैक यानी थोली जिसे बांग्ला में बोला जाता है, सैक, सैक बनता है और उसके अंदर वो माइक्रोब्स हो या वो कलेक्शन हो, सॉलिड हो या सेमी सॉलिड या लिक्विड कलेक्शन या गैसियस कलेक्शन उसके अंदर रहता है, तो इसी के हम लोग सिस्ट बोलेंगे। But tumour is different, tumour is extra growth of cells, मतलब ये सेल डिवीजन हो हो के और एक्स्ट्रा बॉडी का जो नॉर्मल डिवीजन है, नॉर्मल सेल्स का डिवीजन नहीं है, एबनॉर्मल सेल डिवाइड होते होते जो एक्स्ट्रा ग्रोथ बनाता है उसी को हम लोग tumour बोलेंगे। सो what, cyst, abscess या आपका कॉन्डाइलोमेटा, ये सब tumour नहीं है। Tumour means extra growth by produced by cell division and abnormal cell division, मतलब सेंट्रल नर्वस सिस्टम का कोई भी इंस्ट्रक्शन फॉलो करते बिना ये सेल डिवाइड होता है। अब देखा जाते देखा जाए ये सेल जो डिवीजन होता है, ये डिवीजन का किस तरह से डिवीजन होता है। सेल डिवीजन जब एबनॉर्मल ग्रोथ मतलब tumour होने के लिए सेल डिवीजन होना शुरू होता है तो दो तरह का सेल, दो तरह का रेट में सेल ग्रोथ होता है। एक स्लो ग्रोथ धीरे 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 बढ़ता है और दूसरा एक है रैपिडली बढ़ जाता है। जो धीरे धीरे बढ़ता है, ओके, अक्सर हम लोग देखते हैं कि वो इनकैप्सुलेटेड रहता है। इनकैप्सुलेटेड मतलब एक कैप्सूल फॉर्मेशन के अंदर वो रहता है, उसके बाहर नहीं रहता है। लेकिन जो रैपिडली ग्रो होता है वो कोई एनकैप्सुलेटेड नहीं रहता है, वो जैसा तैसा भी जहाँ तहाँ भी डेवलप कर जाता है। और जो स्लो ग्रोथ होता है उसका जो सेल होता है उसको अलग से पहचाना जाता है। माइक्रोस्कोप में अगर हम लोग लाएंगे तो हर सेल को अलग से आइडेंटिफाई किया जाएगा और वो जिस टिश्यू में बनता है उस टिश्यू की तरह ही, उस, उस टिश्यू का जो सेल है उस सेल की तरह ही होता है। लेकिन दूसरा जो रैपिडली ग्रो होता है उसका सेल को वेल आइडेंटिफिकेशन या वेल डिफरेंशिएशन नहीं किया जाता है। कभी टेढ़ा मेढ़ा एक दूसरे से लगा हुआ या इस तरह से, मतलब कोई रूल नहीं फॉलो करता, रैपिडली जो ग्रोथ होता है। तो जो स्लो ग्रोथ होता है, इनकैप्सुलेटेड होता है, जिसको वेली हम लोग डिफरेंशिएट कर सकते हैं, और जो एक जगह से दूसरा जगह में नहीं पहुंचता, एक ही जगह में उस रह जाता है, उसे हम लोग बिनाइन tumour बोलते हैं।
B nine
क्या बोलते हैं? बिनाइन tumour. बिनाइन मतलब वो जितना क्षतिकारक नहीं है। लेकिन जो रैपिडली ग्रो होता है, बहुत रैपिडली, आज देखिए इतना तो कल देखिए इतना बड़ा, परसों देखिए इतना बड़ा, तो उसके बाद इतना बड़ा, ऐसा रैपिडली ग्रो हो जाता है। जो वेल डिफरेंशिएटेड जिसको नहीं किया जाता है, जो टेढ़ा मेरा होता है, एक दूसरे से लगा हुआ रहता है, मतलब उसको वेल डिफरेंशिएट नहीं किया जा सकता। जो एनकैप्सुलेटेड नहीं है, किसी भी कैप्सूल के अंदर नहीं है, जहाँ तहाँ भी फैला जाता है। और जो इजीली स्प्रेड हो जाता है, एक जगह से दूसरा जगह में चला जाता है, उसी को हम लोग मैलिग्नेंट tumour बोलते हैं। क्या बोलते हैं? उसी को हम लोग मैलिग्नेंट tumour बोलते हैं। तो नॉर्मल हम लोग जो tumour, जो बिनाइन tumour, जनरल पब्लिक उसी को tumour के रूप में जानते हैं, और जो मैलिग्नेंट tumour जनरल पब्लिक उसको कैंसर के नाम से जानते हैं। So cancer is nothing but a tumour that is a malignant tumour. Benign tumour and malignant tumour, मतलब नियोप्लाज्म दो तरह का होता है, एक बिनाइन, दूसरा है मैलिग्नेंट। दोनों का फर्क क्या हम लोग बता ही दिए कि जो बिनाइन होता है वो जो सेल का करेक्टर है, जिस टिश्यू का टिश्यू में बनता है उसी टिश्यू का जो सेल है वही उसी टाइप का सेल है।
उसी एरिया में रहता है, उस जगह से कहीं दूसरा जगह में भाग के नहीं जाता। और क्या है, वो इनकैप्सुलेटेड रहता है और उसका हर सेल को अलग से डिफरेंशिएट किया जाता है। लेकिन जिसे हम लोग मैलिग्नेंट tumour बोलते हैं, उसी को जिसको हम लोग कैंसर बोलते हैं, उसका मतलब उसका कैरेक्टरिस्टिक क्या है कि वो रैपिडली ग्रो होगा, स्लो ग्रोथ नहीं होगा, रैपिडली रातों रात बढ़ जाएगा। दूसरा क्या है, वो इनकैप्सुलेटेड नहीं रहेगा, जहाँ तहाँ अपने आप को विस्तार कर लेगा। तीसरा, उसका सेल वेल डिफरेंशिएटेड नहीं होगा और एक जगह से दूसरा जगह वो चला जाएगा, स्प्रेड कर जाता है, रैपिड स्प्रेड कर जाता है। तो उसी को हम लोग मैलिग्नेंट tumour बोलते हैं। अब जब क्लासिफिकेशन के बारे में ही हम लोग आए हैं तो बिनाइन tumour जो है जिस टिश्यू में बनता है उस टिश्यू का नाम से उसका नाम हो जाता है। फाइब्रोमा, मायोमा, इस टाइप का। जिस टिश्यू में वो बनता है उस टिश्यू का नाम से उसका नाम किया जाता है। और जो कैंसरस होता है उसको भी हम लोग दो तरह से डिफरेंट करते हैं। एक है सार्कोमा और दूसरा है कार्सिनोमा। एक है सार्कोमा, दूसरा है कार्सिनोमा। मतलब जो बिनाइन tumour है उसको छोड़ के जो मैलिग्नेंट tumour है उसको भी हम लोग दो हिस्सों में अलग से नाम देते हैं। एक है सार्कोमा, हम लोगों का जो कनेक्टिव टिश्यू है उस टिश्यू का जो tumour है मैलिग्नेंट tumour, उसको हम लोग सार्कोमा बोलेंगे।
Sarcoma malignant tumour.
हाँ, जो मैलिग्नेंट tumour हम लोगों का जो कनेक्टिव टिश्यू है उसको हम लोग बोलेंगे सार्कोमा। जैसे लिम्फ, जैसे ब्लड, मतलब ब्लड का जो कैंसर है उसको हम लोग सार्कोमा ही बोलेंगे। और जो मेनली एपिथेलियल या मस्कुलर या आधा अदर टिश्यू में जो बनता है मैलिग्नेंट tumour, उसे हम लोग कार्सिनोमा बोलेंगे। कार्सिनोमा, सार्कोमा। Tumour चाहे जो भी हो, tumour का जो नाम लैटिन में ओमा से आइडेंटिफाई किया जाता है, ओ एम ए, ओमा। कोई भी रिपोर्ट में अगर आप कोई डिजीज का नाम लिखा है, लास्ट में ओमा लिखा है, तो आपको समझना है that is a neoplasm और tumour. Okay, hepatocellular carcinoma, की लिम्फोमा, मायोमा, हेपाटोमा, जो भी है जिसके नाम के पीछे ओमा, ओ एम ए, ओमा, ये शब्द रहेगा तो आपको समझना है that is a tumour. और उसके साथ अगर सी ए, रहेगा तो समझना है दैट इज़ ए कार्सिनोमा, और अगर ऐसे रहेगा तो समझना है सार्कोमा। तो अगर देखा जाए कि हेपाटोसेलुलर सीए लिखा हुआ है तो मतलब है हेपाटोसेलुलर कार्सिनोमा। हेपा मतलब लीवर, लीवर सेल का कार्सिनोमा हो गया है हेपाटोसेलुलर सीए माने। हाँ, लिम्फोसार्कोमा ऑफ द इंटेस्टाइन, आप लोगों को पता है कि आनंद फिल्म में राजेश खन्ना का जो डिजीज हुआ था that was lymphosarcoma of the intestine, मतलब लिम्फ में सार्कोमा मतलब कैंसरस Tumour ग्रोथ हुआ है इंटेस्टाइन में, माने मेनली लोकेटेड इन इंटेस्टाइन। तो इस तरह से ओमा शब्द से Tumour को आइडेंटिफाई किया जाता है, और साथ में अगर सी रहेगा तो कार्सिनोमा और सार्कोमा या यानी ऐसे रहेगा तो सार्कोमा के बारे में। आ? বুঝতে পারলে না? আচ্ছা, এবারে শোনো তো ঠিক আসছে কিনা? ठीक है। तो हम लोग जो बोले कि Tumour दो तरह का होता है, एक बिनाइन एक मैलिग्नेंट, और दोनों Tumour का ही लास्ट में ओमा से ख़त्म होगा। और अगर कैंसरस होगा तो या तो सार्कोमा होगा, सार्कोमा होगा तो ऐसे, और कार्सिनोमा होगा तो सी ए। ये टर्म रिपोर्ट में रहेगा, तो हम लोग को आइडेंटिफाई कर, करना है कि एक क्या है। ओके, अब आता है इसका स्प्रेड का प्रोसेस। पहले हम लोग बोल दिए हैं कि जो सार्को, जो बिनाइन Tumour है दैट इज एनकैप्सुलेटेड, वो एक कैप्सुलर फॉर्म में ही रहता है और उसके अंदर उसका ग्रोथ होता है। होते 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 वो एक लिमिट तक बढ़ता है। वो कैप्सूल जितना उसको बढ़ने देगा उतना तक ही बढ़ता है, और बढ़ने के बाद वो ज़्यादा नहीं बढ़ पाता है और उसी जगह में वो लोकलाइज्ड हो जाता है। इसे हम लोग बोलते हैं लोकल Tumour। तो मैक्सिमम जो बिनाइन Tumour है वो है लोकल Tumour, लेकिन जो मैलिग्नेंट Tumour है सार्कोमा या कार्सिनोमा, ये लोग स्प्रेड करता है रैपिडली। चला गया फिर से, यहाँ नेटवर्क उतना अच्छा नहीं है।
हम्म। पच्चीस लोग ज्वाइन किए हुए हैं। दुर्गेश शाह।
सुनाई दे रहा है मेरा बात? हेलो, कोई एक जन कंफर्म कीजिए तो।
ओहो, म्यूट करा अच्छा। हाँ तो हम लोग कहाँ थे कि tumour का क्लासिफिकेशन। तो रिगार्डिंग द स्प्रेड, कैसे स्प्रेड होता है इसके बारे में हम लोग चर्चा कर रहे थे। तो बिनाइन जो tumour है वो क्या होगा, इनकैप्सुलेटेड होगा, वो लोकल tumour है और एक ही जगह में बड़ा होता रहेगा उतना तक जितना जो उसका जो आउटसाइड कैप्सुलर फॉर्म उसको बढ़ने देगा उतना तक, लेकिन वो एक जगह से दूसरी जगह जा नहीं पाएगा। लेकिन जो कैंसरस tumour है, जिसे हम लोग मैलिग्नेंट tumour बोलते हैं, चाहे वो सार्कोमा हो या कार्सिनोमा हो, वो रैपिडली स्प्रेड करता है। और जो स्प्रेड करता है वो भी कोई प्रोसेस में, और जो प्रोसेस में वो स्प्रेड करता है उसी को द स्टेज बोला जाता है। देखिएगा आप लोग जो कैंसर का ट्रीटमेंट हम लोग करते हैं तो हम लोगों को पास देखिए पेशेंट बोलता है कि कौन सा स्टेज में है, तो स्टेज भी रहता है। स्टेज वन पहले मतलब जिस टिश्यू में जनरेट हुआ है, अगर उसी टिश्यू में वो tumour अभी तक लोकेटेड है तो उसी को हम लोग बोलते हैं स्टेज वन। अगर वो एडजेसेंट टिश्यू में टच कर गया तो उसको बोला जाता है स्टेज टू। सोचिए आपका स्किन का अपर लेयर में अफेक्टेड हुआ तो दैट इज स्टेज वन. और स्किन के साथ साथ अगर वो मसल्स को एरिया एडजेसेंट बोन को टच कर गया नियरेस्ट टिश्यू को, तो हो गया स्टेज टू। अगर एडजेसेंट ऑर्गन को टच कर गया तो होता है स्टेज थ्री। ये नॉर्मली जनरल स्प्रेड है, लेकिन स्टेज फोर जो है किसी भी तरह वो अगर हम लोगों का सर्कुलेशन में घुस जाता है, या तो लिम्फ में या ब्लड में, तो ब्लड या लिम्फ के साथ वो ऑल ओवर बॉडी में वो रैपिडली ट्रैवल कर सकता है और कोई भी जगह पर अपना जगह बना के वहाँ भी उसका रैपिडली ग्रोथ शुरू हो जाता है। तो इसी को बोला जाता है स्टेज फोर। स्टेज फोर को जो tumour जनरेट होता है उसको मेटास्टेसिस यानी सेकेंडरी tumour भी कहा जाता है। कभी-कभी रिपोर्ट में, रिपोर्ट, रिपोर्ट में आप लोग देखिएगा कि लिखा हुआ है मेटास्टेसिस, इसका मतलब है कि सेकेंडरी tumour, यानी जिस जगह पे tumour को आप लोग आइडेंटिफाई किए हैं उस जगह पर tumour का ओरिजिन नहीं है, ओरिजिन कोई दूसरा जगह है, वहाँ से थ्रू सर्कुलेशन वो जिस जगह पे आपने उसको आइडेंटिफाई किए उस जगह पर आके उसका ग्रोथ हुआ है, तो इसे हम लोग बोलते हैं मेटास्टेसिस यानी सेकेंडरी tumour. ओके, अब ये tumour हम लोगों को कैसे हानि पहुंचाता है? पहला तो है tumour बॉडी का जो tumour रैपिडली स्प्रेड हो रहा है ना नॉर्मल सेल डिवीजन हो रहा है तो जो उसका जो कंटेंट है वो कहाँ से लेता है? हमारा बॉडी से ही लेता है। मतलब शरीर का पोषण वो खा लेता है। नंबर वन इस तरह से वो हानि पहुंचाता है। तो पेशेंट क्या होगा? वीक हो जाएगा। दूसरा जगह में डेफिशिएंसी जनरेट करेगा, दूसरा टिश्यूज़ में। अगर आपका घर में कोई बाहर का अनुप्रवेशकारी आके घुस गया और वो आपका सारा चीज़ तत्व ले रहा है तो आपका बेटा बेटा तो हो सकता है कि वो बेकार ही रह जाएगा डिजीज क्रिएट हो जाएगा, समस्या में पड़ जाएगा परिवार। इसी तरह वो शरीर का जो तत्व है न्यूट्रिशनल जो मटेरियल्स है, वो ले लेता है। अदर एडजेसेंट टिश्यू को उसका डिफिशियंसी हो सकता है। नंबर दो pain due to pressure tumour जैसे रैपिडली ग्रोथ हो रहा है तो एडजेसेंट नर्व के ऊपर प्रेशर दे देता है। प्रेशर देने से दर्द जनरेट कर देता है। इस तरह से भी उसका, इस तरह से भी वो हम लोग बॉडी को डिस्टर्ब करता है। तीसरा है, वो अदर ऑर्गन का स्पेस ले लेता है। Tumour रैपिडली ग्रोथ किया एडजेसेंट जो टिश्यू है या जो ऑर्गन है, उसका जगह में होगा धक्का मारना शुरू करेगा। सोचिए कि लीवर के पास एक tumour हुआ है तो लीवर को चापता रहेगा तो लीवर अपना फ़ंक्शन नहीं कर पाएगा, या किडनी के ऊपर प्रेशर देता रहेगा तो किडनी अपना काम नहीं कर पाएगा। कोई भी ऑर्गन ब्रेन में अगर tumour हो गया, वो स्प्रेड करने लगा तो ब्रेन का जो नॉर्मल सेल्स है वो अपना एक्टिविटी नहीं कर पाएगा तो माल फ़ंक्शन होना शुरू हो जाता है। वो ये क्यों होता है कि वो उस टिश्यू का या उस ऑर्गन का जगह कवर कर लेता है। और क्या होता है ना, ये जो सेल जनरेट रैपिडली बढ़ता है, ये तो कोई काम का नहीं है। ये एडजेसेंट जो सप्लाई लाइन है उसको ब्लॉक कर देता है। सोचिए कि किडनी का जो ब्लड सप्लाई जाता है उसके ऊपर tumour हुआ, चाप देते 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 वो ब्लड सप्लाई को ऑफ कर दिया, तो किडनी में क्या होगा, इस्केमिक हो जाएगा। मतलब वो ब्लड का जो सप्लाई जिस लाइन में करता है उस जगह पे ब्लड नहीं पहुंचेगा। ब्लड नहीं पहुंचाना पहुंचने का मतलब कोई भी न्यूट्रिशनल मटेरियल, ऑक्सीजन कुछ नहीं पहुंच रहा है, तो उस जगह में इस्चेमिक यानी अभाव के कारण पर इन्फ्रैक्ट यानी एरिया ऑफ डेड टिश्यू बन जाएगा और धीरे धीरे वो ऑर्गन डैमेज हो जाएगा और ऑर्गन फेलियर होके इंसान को मर मर जाता है। तो इस तरह से tumour हमारा शरीर को हानि पहुंचाता है। ये जैसे लिम्फ, जैसे ब्लड से स्प्रेड होता है, बॉडी के कैविटीज़ में भी ये स्प्रेड हो जाता है। कोई कैविटी का जो हम लोग का शरीर में जितना भी कैविटीज़ है, कैविटीज़ में अगर tumour स्प्रेड होता है तो अपर लाइनिंग में वो जाके दूसरा ऑर्गन को भी ईजिली पकड़ लेता है। इस तरह से कैविटी स्प्रेड भी tumour में ज़्यादा हो, मतलब मैलिग्नेंट tumour में ज़्यादा होता है। इसलिए हम लोग देखते हैं कि जिन लोगों का सोचिए यूट्रस में tumour हुआ है, अक्सर उसका लीवर में वो ईजिली स्प्रेड हो जाता है। तो ये कैविटी स्प्रेड की तरह ये स्प्रेड हो जाता है। तो बात यह है किस वजह से इसका डेवलपमेंट होता है या स्प्रेड होता है, इसके बारे में अभी रिसर्च चल रहा है, कोई भी कंफर्मेशन कॉजेस नहीं है और tumour का कोई भी ट्रीटमेंट अभी तक कंफर्म नहीं हुआ, इसीलिए भारत में कोई कैंसर का ट्रीटमेंट सेंटर नहीं है। जितना भी है सब रिसर्च सेंटर है।
Research centre.
तो कोई भी कैंसर का ट्रीटमेंट कंफर्म नहीं करता, सभी खोज कर रहा है। इसीलिए जितना भी कैंसर में पेशेंट दिखाना जाता है तो सभी कैंसर रिसर्च सेंटर है। Tata memorial cancer research centre, Thakurpukur cancer research centre, सभी कैंसर का रिसर्च सेंटर है।
हम्म Tata memorial.
रिसर्च करके पाया गया है कि किस किस कारण से ये मैलिग्नेंट डिजीज जनरेट करता है। तो धारणा किया गया है तो उसका फर्स्ट जो है इन्फेक्शन, बहुत टाइप का इन्फेक्शन है जो आपको बहुत दिन से इन्फेक्शन हो रहा है और इन्फेक्शन होते होते उस एरिया में सेल मल्टीप्लाई और इन्फेक्शन ठीक नहीं हो रहा है, वहाँ से अल्सरेशन हो, हो गया हो गया है और वो ठीक नहीं हो रहा है, तो उस जगह पर जो ट्रॉमा होता है उस कारण उस एडजेसेंट एरिया का जो सेल्स है वो सडनली डिवाइड होना शुरू हो जाता है। तो ये है एक कारण आइडिया किया गया है। दूसरा जो है कार्सिनोजेन, जिससे कैंसर का डेवलपमेंट होने का चांसेस होता है, ऐसा कुछ तत्वों को आइडेंटिफाई किया गया है। उनमें से एक है सबसे स्ट्रॉन्ग अभी जो चल रहा है वो है मोबाइल का रेडिएशन।
वाह।
रे, मोबाइल का सिर्फ नहीं, किसी भी तरह का रेडिएशन कैंसर होने का बहुत खतरा बढ़ा देता है। रेडियम, यूरेनियम, प्लूटोनियम, इस टाइप का तेजस्क्रिय मौलों से जो काम करता है, या जो सेमी रेडियोएक्टिव है जैसे आपका लेड यानी शीशा, मरकरी, इस सारे तत्वों के जो आसपास जाता है उसका कैंसर होने का चांसेस नॉर्मल लोगों से ज़्यादा है। इसीलिए मोबाइल के सामने ज़्यादा समय, मोबाइल को हाथ में लेके ज़्यादा समय, कान में लेके ज़्यादा समय बात करना उचित नहीं होगा। मोबाइल सिर्फ नहीं, आप लोगों को पता है कि इंटरनेट जो चलता है जिस लैपटॉप या कंप्यूटर, उससे भी रेडिएशन स्प्रेड होता है, तो उसमें भी कैंसर बढ़ने का चांसेस होता है। जो लोग मोबाइल रात में बिस्तर में लेके सोने का आदत है, बहुत बार आदमी अपना सर के नीचे तकिया में रख के सोता है, तो उन लोगों को कैंसर होने का चांसेस बहुत ज़्यादा है। दूसरा है एनाली, एनालाइन डाइज।
उससे भी होता है। आर्सेनिक जो कंपाउंड्स होता है, आर्सेनिक का आर्सेनिक का बहुत सारे कंपाउंड्स होता है, उसमें भी होता है। एस्बेस्टॉस, जिससे घर का छत, एस्बेस्टॉस का छत बनता है वो जो, उससे भी, उसको भी आइडेंटिफाई किया जा रहा है। बेंजीन, सिगरेट का स्मोकिंग, कैंसर का एक मतलब सिगरेट का जो स्मोक है वो एकदम one of the top carcinogen. Nickel का जो कंपाउंड्स हैं, आपका मरकरी का जो कंपाउंड्स है, कुछ फ्यूल ऑयल्स जिसको हम लोग जलाते हैं, पेट्रोल डीजल इस तरफ का, उससे भी हो सकता है। विनाइल क्लोराइड, हम लोग अभी फ्लेक्स विनाइल का बहुत ज़्यादा डिमांड हो रहा है मार्केट में। कोई भी फ्लेक्स का दुकान में जाइएगा देखिएगा बदबू आ रहा है, तो उन लोगों को भी धीरे धीरे अफेक्शन होने का चांसेस होता बढ़ता है। और जो हेवी मेटल्स है, जैसे हम लोग वो बोला निकेल, आपका लेड, मरकरी, ये किसी भी इसका कोई भी फ्यूम अगर शरीर में चला जाता है तो शरीर से नहीं निकलता है, वो बोन मैरो में डिपॉजिट हो जाता है और होने के बाद वहाँ आरबीसी का प्रोडक्शन कमा देता है और धीरे धीरे वहाँ से कैंसर भी जनरेट करता है। तो ये सब आइडेंटिफाई किया गया है कि ये सबसे हो सकता है। और जो है ऑन्कोजेनिक कुछ वायरस है जिसका हमारे शरीर में घुसते ही उन लोगों का डीएनए और आरएनए जो है हम लोगों का सेल मल्टीप्लिकेशन के ऊपर जो कंट्रोल होता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम वो ख़त्म कर देता है, वो रैपिडली ग्रोथ होता है। तो इस तरह से वो भी एक फैक्ट होता है। ज़्यादा से ज़्यादा आदमी जिसको भी कैंसर होता है या tumour फॉर्मेशन होता है, उसमें आप लोगों को कुछ चीज़ कॉमन मिल सकता है। नंबर वन है लाइफस्टाइल। निर्दिष्ट लाइफस्टाइल वाला आदमियों को कैंसर होने के चांसेस सबसे ज़्यादा हो सकता है। जो रेगुलर लाइफ लीड करता है, साधु संत महात्मा जो लोग लाइफ लीड करते हैं, देखिएगा उसमें कैंसर होने का चांसेस बहुत कम होता है। तो इरेगुलर लाइफ लीडिंग कैंसर का एक चांसेस होता है। रेस ऑफ लाइफ, भाग दौड़ की ज़िंदगी में कैंसर के कारण हो सकता है, क्योंकि उस समय इंसान अपना रिपेयर के लिए खूब कम समय देता है, वो दिन का काम के लिए ज़्यादा समय देता है। अपना ब्रेन का जो हिस्सा बॉडी को कंट्रोल करता है, बॉडी को रेगुलेट करता है, उसको आउटर रिस्पॉन्स में इतना बिजी कर देता है कि इंटरनल स्टेट से ब्रेन का कंट्रोल धीरे धीरे खो जाता है। तीसरा है डाइट, खाना। खाना से कैंसर का एक बहुत बड़ा रिलेशन है। और है एज, उम्र में कुछ उम्र के बाद फोर्टी, किसी को फिफ्टी में कैंसर होने का चांसेस थोड़ा बढ़ जाता है।
कैंसर में या tumour में इंसान का जो मृत्यु होता है उसका फर्स्ट कॉजेस होता है इन्फेक्शन, इन्फेक्शन स्प्रेड होता है। दूसरा हम लोग जो बोले ऑर्गन फेलियर। तीसरा जो है कार्सिनोमेटोसिस, पेशेंट वीक हो जाता है, इमासिएटेड हो जाता है और बायोकेमिकल डिस्टर्बेंसेस होता है, न्यूट्रिशनल जो मटेरियल्स है वो ठीक ठाक से डिस्ट्रीब्यूट नहीं होता है, इसीलिए। और लास्ट है हेमारेज, मतलब खून निकल के। तो इस चार कारण से ही मेनली कैंसर में इंसान का डेथ होता है। अब आता है कि कैंसर को हम लोग ट्रीट कैसे करें, कैंसर को हम लोग ट्रीट कैसे करें। उससे भी पहले हम लोग ये चर्चा में लाना चाहिए कि कैंसर ना हो इसके लिए हम लोग क्या करना चाहिए। फर्स्ट तो अपना मन को शांत करना चाहिए, निर्दिष्ट समय में नींद और विश्राम के लिए पर्याप्त समय रखना चाहिए। हम लोग जो बोले सेल डिवीजन के ऊपर ब्रेन का कंट्रोल खो जाता है, तभी सेल रैपिडली ग्रो होना शुरू करता है। ब्रेन का कंट्रोल खो जाता है कब? जब ब्रेन आउटर रिस्पॉन्स में इतना बिजी हो जाता है तो सेल मल्टीप्लिकेशन के ऊपर या सेल का रेगुलेशन के ऊपर उसका ध्यान कम जाता है, उसका समय कम मिलता है, तभी सेल के ऊपर, सेल मल्टीप्लिकेशन के ऊपर उसका नियंत्रण कम हो जाता है। इसीलिए नींद, ब्रेन को रिलैक्स रखना, ध्यान, मेडिटेशन कैंसर भगाने के लिए सबसे, कैंसर को प्रोटेक्ट करने के लिए सबसे अच्छा है। नंबर दो, कोई भी कार्सिनोजन के आसपास मत जाइए, सिगरेट का स्मोकिंग अवॉइड कीजिए। कोई हेवी मेटल में काम हो रहा है तो उससे थोड़ा दूर रहिए, लेड में, पारा, पारद में, इस तरह से। ऐसा कोई जगह में मोबाइल रेडिएशन से थोड़ा दूर रहिए। डाइट में vitamin C, vitamin E type का खाना में ज़्यादा रखिए। जो साइट्रिक फूड है, जो खट्टा चीज़ है, नींबू, आंवला, ये भी कैंसर के लिए बहुत लाभदायक तत्व है। जो लोग रेगुलर नींबू या आमलकी खाता है उनका कैंसर होने का चांसेस बहुत ही कम हो जाता है। Sugar and sugar product cancer का एकदम जिगरी दोस्त है। कैंसर होने के बाद अगर आप चाहते हैं कि कैंसर रोगी जल्दी मर जाए तो उसको ज़्यादा शुगर खिलाने से जल्दी मर जाएगा, उसका स्पीड बहुत रैपिड होगा। उसको शुगर शुगर नहीं देना है, मीठा चीज़ नहीं देना है। Natrum sulphate, sodium sulphate type का जो खाना जिसमें तीता खाना, वो देने से क्या होगा, नेट्रम सल्फ एक्स्ट्रा फ्लूइड को शरीर से निकाल देता है। और रैपिड ग्रोथ जो कैंसर tumour में होता है, जिसे हम लोग कैंसर बोलते हैं, उसमें ज़्यादा फ्लूइड रहता है। अगर वो फ्लूइड को निकाल दिया जाएगा तो उन लोग फ्लूइड के अभाव से वो ग्रोथ नहीं हो पाएगा।
इसे sodium sulphate enriched food, vitamin C enriched food patient को ज़्यादा से ज़्यादा देने खाने से, या पेशेंट नहीं भी हो, अगर हम चाहे कैंसर ना हो तो भी उसको देने से पेशेंट को लाभ होगा। इस तरह से नॉर्मल डेली लाइफ, एक अच्छा से नॉर्मल लिविंग, डाइट का कंट्रोल, योगा अभ्यास और कार्सिनोजन से दूर रहना, ट्रॉमा से, किसी भी जगह पे ट्रॉमा, एक कैंसर का एक वाइटल कॉज ट्रॉमा भी होता है। ट्रॉमा मतलब किसी भी जगह पर बार बार आघात। देखिएगा जो टंग कैंसर होता है उसका मेन कॉज रहता है दांत, जिसका एकदम शार्प हो जाता है, बार बार उसी जगह पर लग के कट जाता है, तो वहाँ से कैंसर डेवलपमेंट होता है। तो किसी भी तरह का ट्रॉमा को अवॉइड करना, वो सिगरेट स्मोकिंग ही हो या दांत का ही हो, किसी जगह पर बार बार काट रहा है, कोई जूता में कुछ मतलब कीला की जो जिसको बोलता है पेरेक, वो घुस गया, बार बार एक ही जगह पे लग रहा है, ये सबको अवॉइड करने से आपको कैंसर का संभावना से आपको कम हो जाएगा। फिलहाल देखा जा रहा है कि कैंसर रैपिड स्प्रेड हो रहा है, ये एपिडेमिक के तौर पर मतलब फैला रहा है। हर दस घर में, पंद्रह घर में देखिएगा, एक घर में किसी ना कोई कैंसर का पेशेंट है ही है। इतना रैपिडली स्प्रेड कर रहा है, तो उसका ट्रीटमेंट करना भी सही तरीका से ज़रूरत होता है। कैंसर संभावना में हम लोग पहले जो दवाई का यूज़ करते हैं दैट इज़ कार्सिनोसिन. कार्सिनोसिन एक नोसोड्स है जो कैंसर से ही, कैंसर का जो अफेक्टेड सेल्स है उसी से बनाया जाता है। तो ये देने से कैंसर अगर कंफर्म है या डाउट हो रहा है तो उसका संभावना है बहुत कम हो जाता है। हर नोसोड्स की तरह इसका भी सिंगल यूजेस होता है।
कार्सिनो
कार्सिनोसिन, सीरिनम ये भी सेम एज यूजेस होता है। लेकिन अगर कैंसर का ट्रीटमेंट के बारे में हम लोग सोचेंगे तो हैनीमैन साहब का जो मायोजोमेटिक थ्योरी उस पर हम लोग को जाना है। और कैंसरस जो स्टेट है वो सोरा, साइकोसिस और सिफिलिसिस का एक मिला हुआ स्टेट रहेगा, तो एंटी मायोजोमेटिक ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। बायोकेमिक चिकित्सा में इसका अच्छा कॉम्प्लीमेंट्री ट्रीटमेंट अवेलेबल है। कोई भी पेशेंट अगर कैंसर के लिए केमोथेरापी, रेडिएशन थेरापी या ऑपरेशन किया है, उसके बाद जितना कॉम्प्लिकेशंस आता है मैक्सिमम उस कॉम्प्लिकेशन से ही पेशेंट का स्थिति खराब हो जाता है, वो एक्सपायर कर जाता है।
मर जाता है।
उस समय में बायोकेमिक थेरापी, बायोकेमिक सॉल्ट उसको अच्छे से सपोर्ट दे सकता है, उसका लाइफ स्पैन बढ़ा सकता है, कभी कभी उसको क्योर भी कर सकता है। इसमें हम लोग का ferrum phos, natrum sulph, natrum mur, kali mur, kali sulph, silicea, calcarea sulph, जिस स्थिति में जिसका ज़रूरत है उस स्थिति में उसको डालना है। कैंसर का ट्रीटमेंट में कोई combination, preset combination is not available.
ओके, तो आज हम लोग यही जाना कि नियोप्लाज्म मतलब न्यू ग्रोथ यानी एक्स्ट्रा ग्रोथ, जिसे हम लोग tumour के रूप में जानते हैं। Tumour दो तरफ का होता है, एक बिनाइन एक मैलिग्नेंट। दोनों का फ़र्क के बारे में हम लोगों को थोड़ा पता चला। एक बड़ा क्लास है, एक क्लास हम लोग दूसरा एक दिन और भी लेंगे। हम लोग के पास अब सिर्फ तीन मिनट का टाइम है। किसी का कोई सवाल है तो कर सकते हैं डिस्कशन के बारे में। किसी का कोई सवाल है तो कर सकते हैं।
Sarcoma carcinoma.
কারো কোনো প্রশ্ন থাকলে করতে পারেন। হ্যাঁ বলুন, बोलिए।
Sir sir.
Sir biochemistry যে মেডিসিনগুলো বললেন ফেরাম ফস নেট্রাম আর কি।
All twelve tissue remedies even extra biochemic salts may be used. जब जिसका ज़रूरत पड़े, जिस तरह से ज़रूरत पड़े उसी तरह से इसको यूज़ करना चाहिए। इसलिए कोई एक सॉल्ट दो सॉल्ट नहीं, ट्वेल्व सॉल्ट भी यूज़ हो सकता है, एक्स्ट्रा biochemic सॉल्ट्स जो है वो भी यूज़ हो सकता है। कैंसर का जो ग्रोथ है, उसका जो मूवमेंट है वो केकड़े की तरह होता है, पता नहीं चलता कि सामने जाएगा कि पीछे आएगा, राइट से में जाएगा कि लेफ्ट में आएगा, कैस किस तरह से वो स्प्रेड करेगा उसका करेक्टर को पता नहीं चलता, इसीलिए उसका नाम कैंसर हुआ है। तो उसका भी ट्रीटमेंट भी जिस स्थिति में उसको पाया गया है उस स्थिति के अनुसार उसका ट्रीटमेंट करना है। इसीलिए नो प्रीसेट, कोई आप पहले से एक बायो कॉम्बिनेशन बोल दीजिए, उसको कॉम्बिनेशन बना के रखेंगे, उसको दे देंगे, ऐसा नहीं होगा। इस तरह का पेशेंट को आप लोग कॉम्प्लीमेंट्री थेरापी दे सकते हैं। कोई भी बायोकेमिक फिजिशियन कैंसर का पेशेंट को अच्छा एक high quality complementary therapy provide कर सकता है। मेन स्ट्रीम थेरापी में आप लोग नहीं जाइए। हाँ, ये मतलब बहुत एक्सपर्ट हो जाएँगे तो पेशेंट का कॉन्सर्न लेके जा सकते हैं, लेकिन जनरल जो फिजिशियंस हैं जो प्रैक्टिस कर रहे हैं वो लोग इसका कॉम्प्लीमेंट्री थेरापी में जाइए। इसमें हम लोग देखते हैं मैक्सिमम ही खून की कमी आ जाता है, एनीमिया हो जाता है, तो उस समय फेराम फेरामफॉस और कैलकेरिया फॉस बहुत अच्छा होता है।
Ferrum phos.
पेशेंट सीवियर वीक हो जाता है, उस समय फेरामफॉस, कैलकेरिया फॉस, नेट्राम्यूर बहुत अच्छा काम दे सकता है। साइकोलॉजिकली डिप्रेस हो जाता है, उस समय नेट्राम्यूर, कैलीफॉस अच्छा काम देता है। कभी कभी देता देखा जाता है कि हेमरेज हो, हो, शुरू हो जाता है, उस समय फेरामफॉस बहुत बहुत अच्छा काम देता है। आ, जब समय मतलब रैपिड ग्रोथ हो रहा है, किसी भी तरह उसको कंट्रोल नहीं कर पा रहा है, उस समय नेट्रम सल्फ का भारी मात्रा में देने से वो फ्लूइड को खींच के निकाल देता है।
Natrum sulph
और नेट्रम सल्फ सिर्फ कैंसर में भी नहीं, आप लोगों को पता है कि कोई भी हाइड्रोजनेटेड कॉन्स्टिट्यूशन में या आपका साइकोसिस मायाज्म में बहुत अच्छा काम देता है, और tumour और कैंसर में भी बहुत अच्छा काम देता है। जो tumour हार्ड होता है, hard Calcarea fluoridica is enough to cure the case.
Calcarea
कोई भी हार्ड tumour में हम लोग देखे हैं कैलकेरिया फ्लूइडिका देने से वो tumour ठीक हो जाता है।
CF.
इस तरह से कोई सिंगल मेडिसिन के बारे में, सिंगल सॉल्ट के बारे में आप लोग पहले से ही मत सोचिए। पेशेंट का स्थिति देख के उसका एनालिसिस करके कॉम्प्लीमेंट्री स्थिति दे दीजिए तो पेशेंट क्योर भी हो सकता है, या उसका जो प्रेजेंट स्टेटस है उस डेवलप हो सकता है, पेशेंट का लाइफ स्पैन बढ़ सकता है। और दूसरा जो थेरापी में वो है, जो इस ट्रीटमेंट में है, उस थेरापी थेरापी का रिस्पॉन्स भी बहुत अच्छा होगा। ठीक है, और किसी का कोई सवाल है तो कर सकते हैं।
सर
हम्म।
मैलिग्नेंट Tumour का स्टेजेस के बारे में एक बार।
मैलिग्नेंट Tumour का चार स्टेज होता है। जब जिस टिश्यू में फॉर्म हुआ था उस टिश्यू में है तो उसको स्टेज वन बोला जाएगा। जो एडजेसेंट टिश्यू में स्प्रेड हो गया तो उसको स्टेज टू बोला जाता है। जो एडजेसेंट ऑर्गन में स्प्रेड हो गया पास वाला ऑर्गन में, तो उसको स्टेज थ्री बोला जाता है। और थ्रू सर्कुलेशन आइदर लिम्फ और ब्लड वेसल्स के अनुसार अगर दूसरा जगह में जाके Tumour फॉर्म करता है, मेटास्टेसिस Tumour मतलब जिसे सेकेंडरी Tumour बोला जाता है, तो उसे स्टेज फोर कहा जाता है। स्टेज फोर एक stage four is a advance stage.
Okay sir.
उस समय पेशेंट को बहुत अच्छा से हैंडल करना चाहिए। ओके, टाइम एंडेड। अगला क्लास में इसके बारे में और भी डिस्कशन किया जाएगा। Thank you.